नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं हूं विभावरी दीक्षित, लेकर आई हूं आपके लिए दिन भर की ताजा खबरें। दिल्ली विधानसभा को संबोधित करते हुए अरविंद केजरीवाल ने एक बड़ा बयान दिया है। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि जब से CBI ने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के घर पर रेड डाली है, उसके बाद से ही गुजरात में आम आदमी पार्टी का वोट प्रतिशत चार प्रतिशत बढ़ गया है। अरविंद केजरीवाल ने आगे हंसते हुए कहा कि अगर ये मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार कर लेंगे तो उसके बाद से गुजरात में हमारा वोट छह प्रतिशत बढ़ जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर कहीं सिसोदिया को दो बार गिरफ्तार कर लिया गया तो सरकार ही बच जाएगी। अरविंद केजरीवाल ने खुद के ऊपर और अपने विधायकों के ऊपर दर्ज हुए मुकदमों की जानकारी देते हुए कहा कि 16 केस इन्होंने मेरे ऊपर किए थे, जिनमें से 12 में मैं बरी हो चुका हूं। मनीष सिसोदिया के ऊपर इन्होंने 13 केसेस किए थे, जिनमें 10 से वो बरी हो चुके हैं। सत्येंद्र जैन के ऊपर 4 केसेस किए थे, जिसमें से 2 में वो बरी हो गए हैं। दिनेश मोहनिया के ऊपर 10 केसेस थे, जिनमें से 9 में वो बरी हो चुके हैं। इस तरह से हमारे पास उनचास विधायकों की लिस्ट है जिनके ऊपर इन्होंने केस किए थे। हर काम में भ्रष्टाचार के मुकदमे लगाते हैं, लेकिन एक भी साबित नहीं कर पाए। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने मदरसों की शिक्षा व्यवस्था को लेकर सभी जिलों के डीएम को सर्वे कराने के निर्देश दिए हैं, जिस पर AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। योगी सरकार के आदेश पर भड़के ओवैसी ने कहा कि ये तो छोटा NRC है। ओवैसी ने कहा कि ऐसे कई मदरसे हैं जो प्राइवेट हैं और जिनका ना कोई सरकार से लेना देना है और ना ही सरकार उनको कोई फंडिंग करती है। उन्होंने कहा कि सरकार सर्वे क्यों करा रही है। ओवैसी ने कहा कि अगर मैं मदरसा खोलता हूं तो उनको इस्लामिक तौर तरीके सिखाने के लिए और उनको मौलाना बनाने के लिए खोलता हूं, इससे राज्य सरकार का कोई ताल्लुक ही नहीं है। आगे ओवैसी ने कहा कि संविधान के मुताबिक भी मुझे ये अधिकार हासिल है कि मैं अपने मदरसे खोलूं और शैक्षणिक संस्थान खोलूं, इसमें सरकार क्यों दखल देगी। ओवैसी ने सरकार से सवाल किया कि वो सर्वे क्यों करवाना चाहते हैं, क्या वो उनको सैलरी दे रहे हैं और उनका क्या लेना देना है। ओवैसी ने तीखा हमला बोलते हुए कहा कि ऑर्डर जारी करके सीधा बोल दीजिए कि मुसलमान मत रहिए, कुरान मत पढ़िए, ये सर्वे नहीं बल्कि ये एक छोटा NRC है। एक तरफ झारखंड में सरकार अपनी अस्थिरता को लेकर परेशान है, तो वहीं सीएम हेमंत सोरेन ने अपने सहयोगी दलों के विधायकों को रांची से रायपुर शिफ्ट कर दिया है। दूसरी तरफ सरकारी व्यवस्था की नाकामी के चलते दुमका में जलाई गई नाबालिग लड़की की मौत होने पर सियासी हंगामा तेज हो गया है। लड़की की मौत से सीएम सोरेन की चिंता और ज्यादा बढ़ गई है। गुरुवार की शाम को रांची में सीएम ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से आरजेडी के इकलौते विधायक सत्यानंद भोक्ता और तीन अन्य एमएलए रांची लौट आए हैं। इसी बीच हेमंत सोरेन और कांग्रेस के विधायकों ने गवर्नर से मुलाकात करी। फिलहाल रांची में सियासी हलचलें तेज हो गई हैं। मुख्यमंत्री सोरेन विधायक के रूप में अयोग्यता का सामना कर रहे हैं, क्योंकि भाजपा ने एक याचिका दायर की थी जिसमें आरोप लगाया गया था कि उन्होंने खुद को एक खनन पट्टा देकर चुनाव नियमों को उल्लंघन किया है। पार्टी का कहना है कि उन्हें नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए और नए सिरे से चुनाव के लिए रास्ता बनाना चाहिए। अभी के लिए बस इतना ही। बाकी देश दुनिया से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।